नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि। आज मैं आपको बताऊंगी diclofenac sodium injection के बारे में कि ये इंजेक्शन किस काम में आता है, कौन-कौन सी डिजीज़ में हम इसको लगा सकते हैं तथा कितनी मात्रा में लगा सकते हैं, कितने दिन के लिए हम इसको काम में ले सकते हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेंगे और क्या इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन मतलब किस में किस किस बीमारी में नहीं लगा सकते हैं। Diclofenac sodium injection है, ये इनके जो ब्रांड नेम है कंपनियों के अकॉर्डिंग अलग-अलग आता है, जैसे कि डायनापार होता है, डाइकॉर्ट होता है, लेकिन इनके अंदर जो मेन कंटेंट्स होता है diclofenac सोडियम 75 mg होता है। मेनली जो ये इंजेक्शन होता है वो analgesic का काम करता है, मतलब दर्द निवारक होता है, पेन किलर का काम करेगा। माइल्ड से लेकर के जो मॉडरेट पेन होता है इसके अंदर हम diclofenac injection को काम में ले सकते हैं। ऐसे कौन-कौन सी डिजीज है जिसके अंदर हम diclofenac injection को लगा सकते हैं, हम इसके बारे में जानते हैं। जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस, ये दोनों क्या होता है कि हमारे जो जॉइंट्स में जो पेन होता है उनके अंदर क्या होता है हम diclofenac injection को काम में ले सकते हैं। एंकाइलोसिक स्पॉन्डिलाइटिस, ये क्या होता है कि जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है उसके जो मूवमेंट्स होता है उन मूवमेंट्स में कभी-कभी जकड़ाहट होने लग जाती है, इन्फ्लामेशन होने लग जाता है, तो उसके कारण पेन होता है, तो उसमें भी हम diclofenac injection को काम में ले सकते हैं। चौथा है जैसे कि फ्रैक्चर, जैसे कि फ्रैक्चर होने के कारण क्या होता है, जैसे कोई हड्डी टूट गई हो तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उस पेन में आराम के लिए हम क्या करते हैं diclofenac injection को काम में ले सकते हैं। कभी-कभी जैसे हेडेक होता है या बॉडी पेन हो रहा हो या माइग्रेन हो या बैक पेन हो रहा हो, उसके अंदर हेडेक में भी बहुत ज़्यादा जैसे माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है तो उसमें भी हम diclofenac injection को काम में ले सकते हैं। या फिर जैसे हल्का बुखार हो उसके अंदर, या फिर मस्कुलर पेन हो रहा हो, या हमारे दांत के अंदर दर्द हो, कान में दर्द हो, या फिर कोई भी एक्सीडेंट की वजह से थोड़ा बहुत लग गई हो उसकी वजह से भी जो पेन होता है, या जैसे हमें कोई भी सर्जरी करनी है या सर्जरी करने से पहले और सर्जरी करने के बाद में भी हमें पेशेंट को पेन ना हो इसलिए हम उसे क्या करते हैं diclofenac injection का इंजेक्शन लगा देते हैं। जो diclofenac सोडियम का इंजेक्शन है वो क्या करता है कि जैसे हम, आ, सर्जरी करनी है उससे पहले भी लगाते हैं और लगाने के बाद तथा सर्जरी कंप्लीट होने के बाद में भी लगाते हैं ताकि पेशेंट को पेन ना हो। जैसे कि किडनी में स्टोन है तो किडनी में स्टोन होने से या पथरी के अंदर हो तो उसमें भी हम क्या करते हैं diclofenac सोडियम का इंजेक्शन हम लगाते हैं। इसकी जो dose होती है वो क्या होती है, डिपेंड करती है पेशेंट की एज क्या है तथा उसकी वजन क्या है, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं diclofenac sodium injection को काम में लेते हैं। जैसे कि बच्चों में इसकी dose अलग होती है, एडल्ट में इसकी dose अलग होती है। तो जैसे 75 mg है, इसको हम 1 ml के साथ भी मिक्स करके लगा सकते हैं, या फिर जैसे कि अलग-अलग 1 ml, 2 ml और 3 ml के साथ में भी, वो डिपेंड करता है पेशेंट का वजन कितना है, उसकी एज कितनी है।
इसको लगाने का जो मार्ग होता है वो होता है हमारे मसल्स में भी लगा सकते हैं और हम वेन में भी लगा सकते हैं। तो जैसे इसे इंट्रामस्कुलर भी लगा सकते हैं और इंट्रा वेनस भी हम इसको लगा सकते हैं या हम ड्रिप में डाल करके भी लगा सकते हैं। अब लगाने के बाद में क्या करते हैं कि इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हमको देखने को मिलेंगे। जैसे कि जिस इंजेक्शन को हमने जिस साइड पे लगाई है, जैसे कि हमने इंट्रामस्कुलर लगाया है तो इंट्रामस्कुलर में जैसे हमने हिप पे लगाया है तो उस साइड पे क्या होगा, वहाँ पे पेन हो सकता है, रेडनेस हो सकती है, स्वेलिंग हो सकती है अगर वो इंजेक्शन हम ढंग से ना लगाएं तो। दूसरा एब्डोमन में पेन हो सकता है या एब्डोमन ख़राब, मतलब हमारा पेट ख़राब हो सकता है, कब्जी हो सकती है और डायरिया की कंडीशन भी आपको देखने को मिल सकती है। नोजिया, वॉमिटिंग हो सकती है, मतलब जी घबराना हो सकता है, बेचैनी हो सकती है, उल्टी भी हो सकती है, या फिर कभी-कभी कानों के अंदर क्या होता है जैसे कि घंटियाँ सुनाई दे रही हो, इस टाइप की साउंड आपको कभी-कभी सुनाई देती है। ये बहुत कम रेयर चांस होते हैं, लेकिन क्या हर किसी पेशेंट के अंदर क्या होता है अलग-अलग सिम्टम्स आपको साइड इफ़ेक्ट रूप में देखने को मिल सकते हैं। ऐसे कौन-कौन सी डिजीज़ है जिसमें हम आ, जो सोडियम diclofenac है उसको काम में नहीं ले सकते, तो इसके क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन है, जैसे कि जिनको ब्लीडिंग की या जिनको क्लॉटिंग की प्रॉब्लम रहती है, जैसे कि हार्ट का मरीज है तो हार्ट के मरीज के अंदर हम क्या करते हैं इसको काम में नहीं ले सकते हैं। तथा जैसे कि जिसका बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ हो या जिनको लीवर की प्रॉब्लम हो रही हो या फिर जिनके नाक के अंदर पॉलिप बना हुआ हो, क्योंकि उसमें ब्लीडिंग होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। तथा जैसे कि हमारा जो स्टोमक होती है, हमारी छोटी आंत होती है, बड़ी आंत होती है, तो जैसे इंटेस्टाइन होता है या इसोफेगस होता है, इसके अंदर क्या हो रहा है अल्सर होने, अल्सर हो रहा हो या फिर कोई भी इंटरनल ब्लीडिंग हो रही हो, या फिर जैसे कि हमारा जो चेस्ट है उसके वहाँ पर क्या होता है जैसे जलन हो रही हो, तो उसके अंदर क्या करते हैं हम diclofenac sodium को काम में नहीं ले सकते हैं। और इसको हम कौन-कौन सी ऐसी जो सिम्टम्स है जिसके अंदर हमें इसको नहीं लगाना चाहिए, तो जैसे कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के अंदर मैं आपको बता दूं तो जैसे कि जिनको किडनी की डिजीज़ हो उनके अंदर हमें इसको नहीं लगाना चाहिए। प्रेगनेंसी के टाइम पे या जो जिसको प्रेगनेंसी कंसीव करनी है उनको, या फिर जो ब्रेस्ट फीडिंग करवाती है उन महिलाओं को, या फिर ड्राइविंग करते समय भी हमें Dynapar injection को काम में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हम अगर जो diclofenac sodium को काम में लेते हैं तो इससे क्या होता है हल्की सी नींद रहती है, हेडेक होने लग जाता है, तो उससे पेशेंट को क्या होता है अनकम्फर्ट रहता है। इसलिए हमें ड्राइविंग करते समय क्या होता है diclofenac sodium को काम में नहीं लेना चाहिए तथा प्रेगनेंसी के टाइम पे भी नहीं लेना चाहिए, और जो ब्रेस्ट फीडिंग करवाती है उन महिलाओं को भी ध्यान रखना चाहिए। उसके अलावा जैसे कि जो कोई भी मेजर जैसे कि हार्ट का जो मरीज है उनको अवॉइड करना चाहिए diclofenac sodium को इंजेक्शन को। I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you.